PSLV C54 प्रयोगानी स्रीहरी कोटनुची प्रत्यक्ष प्रसारंद्वारा चुद्दा कोस्ट पेज जारी है जिसमें पूरा यान पूरुनिर्धारित तरीके से दिशनिर्धारन करते हुए कक्षा की और अग्रसर है कुछ ही क्षणों में हम देखेंगे तृतिये चरण को यान से प्रिथक कर दिया जाएगा और उसके पश्चाद चतुर्थ चरण का प्रज्वलन होगा प्लस एक मिनिट्स तरीके सेपरेट तरीके चरण सफलता पूर्वक प्रिथक कर दिया गया है प्रिथ चरण का प्रज्वलन सामान्य चतुर्थ चरण तरल नुदक पर आधारिट चरण है इसमें मोनोमिथाइल हैड्रेजीन तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड के मिश्रण को अक्सिकारक के रूप में उप्योग किया जाता है इसमें कुल 2.5 तन का इंधन होता है जो कि दाब भारित इंजन द्वारा साथ दशमलो तीन तीन किलो नुटन का प्रणो दुद्पन्न करता है इसमें ऐसे दो इंजन लगे होते हैं इस समें सभी तंत्र सामान्य निश्पाधन करते हुए बुर्ण दूर नुटन काल कि चार सो सत्तासी सेकेंड के करीब है यानि कुछ आइट मिनेट निर्धारित है इस प्रजोलन काल के अंत तक उग्रह के अंत तक उग्रह के अंत शेपन के इस्तेटियां प्राप्त कि जा सकेंगी और पीएस पोर को बंद कर दिया जाएगा प्रीमिर्ष पर्फुमारा. तो आप देख रहे थे सीधा प्रसारन सतीज दवन अंतरिक्षित प्रस्ट तो आप देख रहे प्रस्ट अप्राइग डिया खर रहे रहे चैद तो आपड़ कर दो आप दो आप दो आप दो आपकेश अप्र्टेज अप्लेश करन कोई सा अंतरिक्षित यान अपेक्षित पत को अनुसरन करता हुआ जा रहा है आईए तब तक इस यान के मुख्य उग्रा EOS 06 के बारे में कुछ जानकारी देते हैं EOS 06 वोशन सेट स्रीनी का त्रितिय पीडे का उग्रा है इसका मुख्य उग्राइश परफॉर्मन्स नार्मल ओशन सेट टू की जारी सेवाओं को आगे बढ़ाते हुए उननत पेलोड के मदद से व्रिहद अनुप्रयोग सेवाएं प्रदान करना है EOS 06 में मुख्य निद्भार के रूप में ओशन कलर मॉनिटर, सी सर्फिस टेम्परिचर मॉनिटर, के यू बैंड स्केटरोमीटर और अर्गोज का प्रयोग किया जा रहा है अनुप्रयोग में सुधार के लिए EOS 06 अतिरिक्ट डेटा सेट प्रदान करेगा जैसे समुद्री सता अतापमान, पुश्मन के लिए, ऑप्टिकल शेतर में और वाता वरन के लिए, इंफ्रारेक्ट शेतर में ज्यादा संख्या में बैंड सुपलब्द करेंगे इससे संबंधित अल्गोरितम को डेटा सेट्स की मदद से उननत अनिप्रयोग शेतर में विकास लाएगा और मिशन की उप्योगिता में व्रिद्धी होगी अमोंग पसंचर पेलोट थे इस तो नंबर सो थाइबोल्ट शेलिट इस इस 0.5 यू स्पेस्क्राफ बस्ट बस्ट इंप्योट शेतर में विकास पेलोट to enable rapid technology demonstration and constellation development for multiple users. It also demonstrates store and forward functionality for authorized users in the immature frequency band. The satellite shall be deployed by using Dhruva Space Orbital Deployer to perform the specific mission operations for a minimum lifetime of one year. चतुर्चरण समान्य प्रदर्शन करते हुए अपने उद्धिष्ट कक्षा की और अब हम उडान से 835 सेकेंड की दूरी पर आ चुके हैं प्लस 14 मिनिट वरतमान में त्रिवंद्रम स्थित ट्रेकिंग सेंटर हमें डेटा उपलब्द करा रहे हैं PSLV भारत के प्रोमोचक रॉकेट के श्रीडी में त्रिती पीडी का रॉकेट है अक्टूबर 1994 में PSLV की प्रतम सफल उडान के बाद PSLV एक विश्वसनियत था बहुमुखिय उपगरा प्रोमोचक रॉकेट के रूप में उबरा है अब तक PSLV की 55 उडाने हो चुकियां वरतमान प्रोमोचन 56 है PSLV विबिन उपगराओं के प्रोमोचन में सक्षम तो है ही इसके लिए वह मल्टी पेलोड एडेप्टर का प्रयोग करता है न सर्फ विबिन नितबार बलकि विबिन कक्षाओं पर भी उपगराओं को स्थापित करने में PSLV सक्षम है इस प्रोमोचन मिशन में भी और्बिट चेंज थ्रस्टर के प्रयोग कर और्बिट वन जो की 740 किलोमेटर का उपरी और्बिट है से और्बिट तू में प्रवेश कर साही आत्री उपगराओं को उन तक शेपित किया जाएगा we are 15 minutes 15 seconds past the launch time current altitude is 739 kilometers and the relative velocity of 7.2 kilometers per second इस समय PS4 प्रजुलित है और सामाने निश्पादन कर रहा है इस दोरान वा कुल 15.2 किलोन्यूटन का प्रणोध उत्पन कर रहा है इस में इनन के रूप में monomythal hydrazine तथा oxycaric mixed oxide of nitrogen यूज किया जा रहा है close to 480 seconds of burn time of PS4 results in the rocket attaining 742 kilometers altitude stage thrust cutoff चतुर चरन को cutoff कर दिया गया है इसका प्रजोलन काल समाप्त हो गया है अब कुछ एक्षणों में कक्षिये स्थितिया प्राप्त कर मुख्य उग्र EOS-06 का उतक्षेपन किया जाएगा when the correct attitude also is attained the primary satellite EOS-06 will be injected EOS-06 कोड़ साथ सो ब्याइस किलोमेटर की व्रित्तकार कक्षा में 98.34 डिग्री के जुकाओ के साथ 7.57 km 30 seconds की सापिक्ष गती से अंतक्षेपित किया जाएगा EOS-06 सेटलेट सेपरेटेट EOS-06 को सफल्दा पूरवक अंतक्षेपित कर दिया गया है We have had a successful launch and injection of primary satellite EOS-06 Range Operation Director Mission is continuing with two phases of orbit changing thruster that is OCT firing The first phase of OCT burns takes place in the non-visibility period The second phase of OCT burns takes place partially in the visibility period of Lucknow in orbit 2 After these two phases of OCT burning Remaining eight satellites will be separated in the visibility period During the non-visibility period Ground trace will be updated by extrapolation on the video wall All stations involved in operation shall continue in positions Others shall reassemble at 13.30 hours IST Handing over to Mission Director Up next is the address By Secretary T.O.S. Chair Minister Oostry S. Soma Testing 1, 2, 3 Testing 1, 2, 3 Testing 1, 2, 3 Take care of the प्यार्फॉम्हेद क्रफ़ नाज नहीं नहीं टो नहीं है कि अभी अनूंस अभू टो नॉपष्मेघ मखेद लॉप में थायक प्याच विश्सैलेट थो अंग बार्फिन दॉब व्याक रफे मवें नहीं कि जुब बन्ड़ने चेन्ध। लॉपित बढ इस शुब शॉब आट चेस्टे Antarcticator के लिगाय के उंटिए्ट खंयकते से इसाने ही को भी हम इसेट जांख। पूरिक जाओ से लुज हзд Teach Me?' खेस्ट के साव जार कि तो बाल पलताOST अ कि अथांन के सरी मिय करेंग वैजे भेडार इसे लाफ़ अथन साथ्टीन कन थाफ़ लिए फौटत्स आपट्स इन जाफ़ दो एंटाव ज को इनिया पूटन साथ जाविए पूट्ट अपथे जावट यट यद यद ऑफ दिए लिए यदिगारी का जाविई राफ़ फूटत्स आफट आव एंटन साथ्लेट उड़ झार the Earth, now the upper stage has small engines, these engines will fire to bring the orbit from the current altitude to a lower altitude of 511 km circular, that again will be a sun synchronous polar orbit, and this happens through firing at two diametrically opposite locations in reducing the velocity of the stage to achieve this lower orbit, and this process happens some part in the visibility of our ground stations and some part not in the visibility, we will have the data, and the satellite after reaching this orbit will be injected into the expected orbit of 511 km circular, so to look for that event we have our team continuing the work in the ground control center and observing the satellite, so we will come back with this transmission at 1.45 pm today to look at the separation process, meantime let me invite the mission director to have his observation on the mission and to talk to such the information on the outcome of 1.5pm. Thank you very much. Thank you so much. Bye-bye. Alright. Thank you so much. झाल झाल